हेलो फ्रेंड्स वेलकम तुमाइ यूट्यूब चैनल टेक्नो आर्ट मेड एजी आज का हमारा टॉपिक है जो वो है हमारा सिंदु घाटी सब्विता से प्राप्त प्राइस्ट किंग की जिसको हम अलग-अलग नामों से जानते हैं जिसको हम पुजारी राजा भी बोलते हैं इंग्लिस में प्रतिमा भी करके आता है अलग-अलग गूप से इसका नाम मिलता है ठीक है दो हजार इसापूर से उनुस्व इसापूर का है इस्टेटाइट एक पत्थर जो होता है ना उसके जिसको लाल-बलवा पत्थर भी कहीं कहीं बुप में लिखा होगा अगर नहीं होगा तो इस् इंपॉर्टेंट है जैसे हमारी डांसिंग गर्ल है वैसी ही यह वाला जो मूरती है यह कई बार उग्जाम में पूछा गया है मैंने अपने जो वीडियो आप लोग के लिए छोटे-छोटे इसलिए इस सिरीज में सुरू किये हैं जिसे आप लोग को एक-एक स्कुप्चर के बारे में थोड़ा सा डिटेर में पता रहे और आप कंफ्यूज भी ना हो एक साथ पढ़ने में कई बार चीज़े बहुत ज़्यादा मिक्स अप हो जाती है इसकी जो विसेस्ता हैं वो हम देख लेते हैं दो पीन विसेस्ता है सबसे पहली बात क्या है यह तहां पे संग साय कि पुजारी राजा के नाम से बोल डएंगे या पूछेंगे कई बार योगी पुरुस पतिमा कौन की किसकी है या प्राइस्ट किंग या किंग पर कुछ भी इस तरीके से अब पूछते हैं पुजारी राजा एक छोटी पूरस आकरती जिसे इस्टी टायट में तरासा गया है तरीके का पत्थर होता है 1925 से 26 में है जो अब मोहन जोडो पाकिस्तान में मतलब यह संगरहित कहा है अगर पूछा जाता है तो यह मोहन जोडो पा मानव मोर्ती है और जो सिंदु संबिता की सबसे प्रशिद पत्थर की मोर्ती मानी गई है जैसे वो तो हमारी ब्रॉंज में थी बड़ यह पत्थर की सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है इसके कुदाय दचिडेसिया में बिटेस राज की अवधी के दौरान भारती पुर मूर्ती कला एक बड़े करीने से दाड़ी वाले आदमी को उसकी सिर के चारो और एक पटिका के साथ दिखाता है मतलब जो भी हम लोग देखेंगे पिक्चर उससे पता चलता है कि जो चारो तरफ सिर का जो चारो और का हिस्सा है उसको एक पट्टी जैसे रूप में देखें जो लाइनिंग जैसी बनी इसको दाड़ी बोलते हैं यह मैंने अलग-अलग नाम इसलिए लिग दिये हैं क्योंकि कई बार पेपर में अलग-अलग टाइप से भी पूछ लेता है ताकि आप पन्फिस नाहो दाड़ी वाले आदमी की हम रूप की एक पुजारी या कई बार पूछा जाता है तो क्या है कि जितना भी चीजें हैं की पॉइंट वो आप लोगों को याद रखनी आप पूछा है कि जिसे एक शॉल में लपेटा जाता है दाहिने दाहिने तरफ से हाथ के नीचे आता और बाएं गंदे को ढटता ठीक है इसके शॉल को टिप्ति टिप्तिया पैटर्ण मतलब तीन फ्लावर बना है जिसमें देखें तीन रिखाओं से तीन पत्ली बनी है इसको क्या बोलते तिप्तिया पैटर्ण से सजाए गया है इसकी आँखे थोड़ी लंबी है और आधी बंद है जैसे ध्यान में अभियान से देखोगे मुर्ति को समझ में आ जाएगा नाक थोड़ी खंडित हो गई है आखे जो है वो कितनी लंबाई में बनी है और पतली पतली जो आधी पुली है जैसे ध्यान मुद्रा में तो फोटो देखे आपको समझ में आ गया होगा बहुत सारी चीजे नेक्स्ट है नाक अच्छी तरह से बनती औ है जिसमें कट-कट मुचे और चोटी दाड़ी और मुचे हैं मतलब जब हम इसको ध्यान से देखेंगे इस पिक्चर को इसमें क्या है लाइनिंग दी गई है जो दाड़ी के रूप में इसकी नाइनिंग बनाई गई है और हलकी हलकी मुचे है कान के बीच में क्या है इसके एक छेद है चेद के साथ डबल गूले जैसा गिए कशेद को बीच में बाठा गया है कि धिशी फोटो को देखेक बालों को बीच से बाठा गया गया है यंद रहए साधा बना हूद आफंट lij जैसे वाले कि उजारी के एक बाजू बन नाहिने हाथ में पहना जाता है और गर्दन के चारो छेद एक खार का संकेत देते हैं मतलब गर्दन के चारो और जो छेद है मतलब वो एक शायद हार के जैसा दाड़ी वाले पुजारी के कंजे पर शॉल इंगित करता है ठीक है जो अभी हम लोगों ने ये देखा त्रिपतिया जिसमें डिजाइन बनी हुई है चारो तरफ से तो ये क्या एक शॉल जैसा है पढ़ाई की हस्तकला आमतर पर सिंदोगाटी सब फैक्ना में प्रेश्रिक थी तो जो चीजे मिली हैं मूर्थियों में पात्रो में उसके आधार पे ही हम वहाँ की जीवन सहली उनकी धिन चर्या और उन सब का अनुमान लगा लेते हैं, उनकी कला का अनुमान लगा लेते हैं, जैसे कि हम लोगों ने अब इस फोटो को देखा, इस मूर्थी को देखा, सपोज़, अब हमने देखा कि ये शॉल डाले हुए, शॉल में डिजाइन भी है, तो सम्भवता ये अनुमान लगा ज पूरी है, मतला ऐसा नहीं लगता है कि पूरी एक मूर्थी है, कुछी नीचे से कट है, मूल रूप से बढ़ा था और एक पूर लंबाई वाली बैठी हुई है, गुटने टेकने वाली आकरती थी, इसका कोई टुपड़ा नहीं मिला नीचे का, या बैठी थी, या खड़ या तो पूर रूप से लंबी एक बैठी हुए आप लिए जैसा कि अभी है, यह 17.5 cm और 6.9 इंच उंची है, इसके लिए भी अलग-अलग बुक्स में हो सकता है, दो पॉइंट इदर उदर मिल जाएं क्योंकि इसके लिए मैंने आपको पहले भी कई बार बताया हुआ है, बुक्स में थोड़ा बार डिफ्रंस दे दिया गया है. इसकी एक प्रतिकरती है, यह जो लेफ हैंट साइट में आप देखोगे और जो दूसरी है, बड़ी सी इसकी प्रतिकरती है, यह कहां पे है? मुहं झारो साइट के प्रवेशदोर पर पढ़ी की गई है. अब देख कि भारती है पुरा तक तो वे दाओं ने इसकी थोच करी थी तो ये भारत में होनी चाहिए बड़ ये पाकिस्तान में कैसे पहुच गई तो यह प्रतिमा पाकिस्तान और भारत की बिश नाइंटीन सेवेंटी टू के बाद ही पाकिस्तान को लॉटा दी गई थी मतलब 1972 का जो इंद्रा गांधी द्वारा किया गया था अगर आपसे कभी इन केस ऐसा कोश्चन गुमा के पुछा जाता है तो आपके पता होना ची नाइंटीन सेवेंटी टू के जो सिंगला समुझा होता हुआ था उस टाइम ये मूर्ती कहां पाकिस्तान को सौंप दी गई थी ठीक है एक पाकिस्तानी पुरा तेत्विविद के अंसार गांधी ने पुजारी राजा और दूसरी सबसे प्रतिस्टित सिंद्यू मूर्तिकला डांसिंग गर्ड एक छोटी कास मूर्ती जो मोहन जोद्रोर में भी मिली दोनों को वापस करने से इंकार कर दिया था और गुट्टो को पता ही है यह सारी चीजे क्योंकि बहुत सारा एरिया हमारा पाकिस्तान में चला गया तो इस तरीके से बहुत से समझोते हुए होंगे जिसके बाद की उसी में से यह जो पुजारी राजा की मूर्ती है वो पाकिस्तान को दे दी गई तो इतना हमारे लिए की पॉइंट बस important है इसके लिए बहुत ज्यादा परिशान होने की जोद नहीं है क्योंकि मैंने बताया कि अगर आपको detail में कहीं लिखना है answer तो आपके लिए इतना information बहुत है और अगर आपको objective के लिए पढ़ना है तो I think इससे अगर आप notes बना रहे हो तो आपके लिए notes के लिए ये sufficient notes ह आपको पता होना चाहिए किस पत्थर से बनी है इस टिटाइट पत्थर से बनी है कहां पे संग रही थै पाकिस्तान में संग रही थै अगर भारत ये अगर आपकिस्तान को कब दे दी गई थी 1972 के सिमना समझोते में दे दी गई थी तो ये सारी चीज़े इसमें अल्रेडी clear कर दी गई है चेहरा कैसा है ना कैसी है पूरी मूर्ती है कि नहीं मूर्ती की लंबाई कितनी है ये सारी चीज़े अल्रेडी मैंने इसमें clear कर दी है जो बच्चे डिटेल में पढ़ते है या भी FMF वाले अपने पढ़ते हैं उनके लिए ये ठीरी के लिए बहुत अच्छे क्वाइंट है जो कि मैंने इसमें फूरे दे दी हैं इसके अलावा भी आपको कोई कोश्चन हो अगर कोई कंफ्यूजन है तो आप उसको कमेंट्स करके पूछ सकते हूं मैं इसलिए हर फोटो लगा देती हूं ताकि आप साथ साथ पढ़ने के साथ साथ में ही उसको देखत करके आपको आसानी से आपके दिमाग में छप जाता है कि हाँ ये मूर्थी में ऐसे ऐसे था और अगर कहीं से भी कोश्चन पुटा पुटा है तो आप उसको लगा सकते हो ये बहुत बार पूछा गया है कि वो जो शॉल लपेटे हैं उसमें क्या बना है या वो हुजारी कि राजा की मूर्थी है और उसमें मतलब किस पत्थर से बनी हुई है तो इस ट्राइब के चोटे अटो कोशन बहुत ज्यादा आते हैं I hope आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा अगर इसमें कोई कंफ्यूजन है तो आप कमेंट्स करके हो सकते हो मिलते हैं अपने झाल